नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आपके पीएससी के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न पत्र के बारे में। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं तो पता चल ही चुका होगा, यानी कि यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाला हूँ रीजनिंग सेक्शन में पूछे गए प्रश्नों को। ये जो एनालिसिस है ये दो तरीके से आपको प्रोवाइड कराया जाने वाला है, जिसमें एक में हम बात करेंगे संपूर्ण पूछे गए प्रश्नों की, जहां पर आपके प्रत्येक प्रश्न का डिटेल सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड कराऊंगा। दूसरा, एक आपका अप्रोच क्या होना चाहिए था परीक्षा के दृष्टिकोण से, जिसके ऊपर मैं बार-बार चर्चा करता आ रहा था कि यहां पर अगर हम बात करें आउट ऑफ 35, यानी कि रीजनिंग के आपको 35 क्वेश्चन देखने को मिले हैं, आउट ऑफ 35 15 से 20 किन क्वेश्चंस को आप सेलेक्ट करके मिनिमम टाइम में बना सकते थे। यहाँ पर इस बात को भी मैं विशेष रूप से ध्यान में रखूंगा कि कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिनमें अगर लॉजिक क्रैक हो गया तो ऑब्वियस सी बात है आप आसानी के साथ बना सकते हैं। यानी कि हमारे सेशन जो रहे हैं, जो 13 सेशंस आप लोगों को प्रोवाइड कराए गए हैं, उन सेशंस में जिन लॉजिक्स, जिन अप्रोचेस की चर्चा करी गई थी उनको ध्यान में रखते हुए किन प्रश्नों को आसानी से बनाया जा सकता था, उसके ऊपर विशेष रूप से मैं चर्चा करूंगा कि अगर इस तरीके से आप अप्रोच किए होते तो ऑब्वियस सी बात है कि 15 से 20 जो आपके क्वेश्चन है वो कम से कम समय में, मिनिमम टाइम में आप कैसे बना सकते थे। तो पहले ये जो सेशन होने वाला है ये डिटेल सॉल्यूशन यहाँ पर मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा जितना आवश्यक हो सकेगा। हालांकि बहुत सारे ऐसे भी अभ्यर्थी जुड़े होंगे जिनको ये लग सकता है कि सर यहाँ पर तो आप इतना फास्ट करा दे रहे हो, तो आप लोगों को भी मैं एक बार सजेस्ट जरूर करूंगा कि आपको भी इन सेशंस को देखने की आवश्यकता थी, या अगर अभी तक आपने नहीं देखा, आप आगामी परीक्षाओं के लिए भी तैयारी कर रहे हैं तो अभी ये सेशंस आपके लिए अवेलेबल हैं, इन सेशंस को ज़रूर विजिट करें, ज़रूर देखें। फिलहाल बात करेंगे हम लोग पूछे गए प्रश्नों की। तो पहला प्रश्न ही आपको यहाँ पर काउंटिंग ऑफ फिगर्स पर बेस्ड देखने को मिल रहा है। हालांकि एक आकृति जिसके बारे में मैंने चर्चा करी थी, मैं फिर से यहाँ पर एक बार आप लोगों को बना करके दिखा दे रहा हूँ कि अगर ये आकृति पूछी गई होती, अगर ये आकृति पूछी गई होती तो पता था कि 35 यहाँ पर आपका आंसर होने वाला है, लेकिन मिलती जुलती आकृति है तो इसलिए यहाँ पर आपका जो आंसर है वो 35 नहीं है, या तो आपका यहाँ पर विकल्प भी 35 देखने को नहीं मिल रहा है। ठीक है, 35 आपको विकल्प भी देखने को नहीं मिल रहा है। तो हम बात करेंगे यहाँ पर अप्रोच की। बिल्कुल बेसिक सा अप्रोच, कोई ट्रिक की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल बेसिक से अप्रोच की हम चर्चा करेंगे। ठीक है, आकृति आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रही है और ये भी मेरे एक स्टूडेंट का ही पेपर है जिन्होंने इस परीक्षा में पार्टिसिपेट किया था। ठीक है, तो जो बेसिक सा बिल्कुल अप्रोच है उस अप्रोच की मैं यहाँ पर चर्चा करने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पर वन फिगर से बनने वाले ट्रायंगल्स की, वन फिगर से बनने वाले ट्रायंगल्स की, जो कि आपको 1 से लेकर के 10 तक के ट्रायंगल्स देखने को मिल रहे हैं, यानी कि 10 त्रिभुज यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे दो फिगर्स को मिलाकर के बनने वाले त्रिभुजों की संख्या की, दो फिगर्स को मिलाकर के बनने वाले त्रिभुजों की संख्या की। जैसा कि मैंने आप लोगों को अप्रोच बताया कि कभी अगर कोई कॉम्प्लिकेटेड सी आकृति आ जाए तो ये बेस्ट तरीका है जिसकी सहायता से आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे जब दो आकृतियों को मिलाकर के ट्रायंगल कौन कौन से बन रहे हैं, तो एक तो आपका बन रहा है 1 और 2 को मिलाने से, फिर बन रहा है 1 और 5 को मिलाने से, फिर जब 2 की बात करेंगे तो 2 और 6 को मिलाने से, 3 की बात करेंगे तो 3 और 4 को मिलाने से, तीन और चार को मिलाने से एक ट्रायंगल बन रहा है। फिर जब चार की बात करेंगे तो चार से कहीं भी अतिरिक्त आपको ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। अब बात करेंगे हम पांच की, तो पांच और छह को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। फिर हम बात करेंगे यहाँ पर छह की। जब हम छह की बात करेंगे तो यहाँ पर छह के साथ में कोई भी अतिरिक्त ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। फिर हम बात करेंगे सात की, तो आप देखेंगे कि सात और आठ को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। सात और आठ को मिलाएंगे तो एक ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। सात और नौ को मिलाएंगे तो एक और ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम बात करेंगे किसकी, आठ की, तो आप देखेंगे आठ और दस को मिलाकर के एक ट्रायंगल बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। फिर हम बात करेंगे एट लास्ट नौ की, तो नौ और दस को मिलाकर के भी एक ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इस प्रकार जब हम दो आकृतियों से बनने वाले त्रिभुजों की संख्या की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं तीन और चार सात और दो नौ, यानी कि यहाँ से मिल गया आपको कितने त्रिभुज, नौ त्रिभुज। यहाँ से मिल गए थे कितने, दस त्रिभुज। अब हम बात करेंगे थ्री फिगर से बनने वाले ट्रायंगल्स की संख्या की। हम बात करेंगे थ्री फिगर से बनने वाले ट्रायंगल्स की संख्या की। शुरुआत करेंगे एक के साथ, तो एक के साथ में कोई भी आपको तीन फिगर का ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। फिर हम बात करेंगे दो तीन चार की, दो तीन और चार को मिलाकर के एक ट्रायंगल बन रहा है। फिर तीन चार और आठ को मिलाकर के एक ट्रायंगल बन रहा है। तीन चार और आठ को मिलाकर के एक ट्रायंगल आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार देखेंगे तो यहाँ पर तीन दो और छह को मिलाकर के एक त्रिभुज, तीन दो और छह को मिलाकर के एक त्रिभुज, चार आठ और सात को मिलाकर के एक त्रिभुज, चार आठ और सात को मिलाकर के एक त्रिभुज। फिर यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे, देखो ये वाला आप मिस कर सकते थे, दो छह और सात को मिलाकर के एक त्रिभुज, छह सात और आठ को मिलाकर के एक त्रिभुज, दो छह और सात को मिलाकर के एक त्रिभुज, दो छह और सात को मिलाकर के एक त्रिभुज, और फिर हम देखेंगे यहाँ पर छह सात और आठ को मिलाकर के एक त्रिभुज, छह सात और आठ को मिलाकर के एक त्रिभुज। इस प्रकार यहाँ पर त्रिभुजों की जो संख्या हो गई वो कितनी हो गई, छह। यहाँ से मिल गया हमें कितने त्रिभुज, छह त्रिभुज। अब हम बात करेंगे फोर फिगर से बनने वाले त्रिभुजों की संख्या की। अब हम बात करेंगे फोर फिगर से बनने वाले त्रिभुजों की संख्या की। तो आप देखेंगे सबसे पहले यहाँ पर आप देखेंगे कि एक ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन और चार। अभी तक उन्नीस और छः पच्चीस मिल चुके हैं। यहाँ पर बन रहा है आपका एक दो तीन चार को मिलाने से एक त्रिभुज, फिर बन रहा है तीन चार आठ दस को मिलाने से एक त्रिभुज, तीन चार आठ और दस को मिलाने से एक त्रिभुज। फिर फोर फिगर में आप देखेंगे फाइव सिक्स सेवन एट को मिलाने से एक त्रिभुज, फाइव सिक्स सेवन और एट को मिलाने से एक त्रिभुज बन रहा है। इसी प्रकार टू सिक्स सेवन नाइन को मिलाने से एक त्रिभुज बन रहा है, टू सिक्स सेवन और नाइन को मिलाने से एक त्रिभुज बन रहा है। और एक लास्ट जो आपका त्रिभुज बनेगा वो यहाँ पर आपके सिक्स फिगर को मिलाकर के बनेगा, two three four eight six seven, six figure triangle, 2 3 4 8 6 और 7 को मिलाने से एक त्रिभुज बन रहा है। इस प्रकार त्रिभुजों की कुल संख्या की जब हम बात करेंगे तो 10 और 9 19, 6 25, 4 29 और 31, यानी कि दी गई आकृति में त्रिभुजों की कुल संख्या है 30। तो अगर आपको कोई शॉर्टकट तरीका नहीं पता है तो आप इस बेसिक तरीके को फॉलो करके आसानी के साथ त्रिभुजों की संख्या की गणना कर सकते थे। बात करेंगे यहाँ पर हम लोग अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला प्रश्न यहाँ पर आपका डायरेक्शन एंड डिस्टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो देखने में क्वेश्चन जरूर लेंदी है, लेकिन बिल्कुल आसानी के साथ इसको बनाया जा सकता था। तो बात करेंगे हम इंस्ट्रक्शन की। तो सबसे पहले यहाँ पर बोला जा रहा है Kartik start moving in a car from point A, he moves 30 kilometre to south, to the south. ठीक है, 30 किलोमीटर कहाँ आया, साउथ आया, तो मैं 30 को केवल 3 लिख लिख ले रहा हूँ। ठीक है, फिर आगे क्या बोला जा रहा है देखते हैं। एंड देन टर्न्स लेफ्ट, ठीक है, यहां से क्या करता है south and then turns left from point B, यानी कि ये था आपका पॉइंट ए और ये आपका पॉइंट बी। यहां से मुड़ता है बाएं, बाएं का मतलब मैंने बताया था एंटी क्लॉकवाइज, और कितना चलता है 50 किलोमीटर चलता है, कहां तक, टिल पॉइंट सी, यानी कि पॉइंट सी तक चलता है। तो इसको मैं लिख ले रहा हूं 5। आगे देखते हैं, he then turns right and moves 60 kilometre, यहां से वो राइट मुड़ता है और कितना चलता है 60 किलोमीटर चलता है। बना लेते हैं, ये हो गया राइट, 60 को मैंने 6 लिख लिया है और ये होगा आपका point D. And moves 50 kilometre till point E, यहां से इसके बाद देखते हैं, and then turns left from point D, point D से लेफ्ट मुड़ता है और कहां चलता है 50 किलोमीटर टिल पॉइंट ई, यानी पॉइंट ई तक 50 किलोमीटर चलता है लेफ्ट मोड़ करके। तो अगेन इसको मैं लिख ले रहा हूँ 5 और ये हो गया आपका पॉइंट ई। ठीक, आगे देखते हैं, he then turns right from point E and moves 20 kilometre and then turns right. पहले यहां से चलते हैं राइट, इसको मैं लिख ले रहा हूं 2, और फिर से वो राइट मुड़ता है और कितना चलता है 20, सॉरी डेढ़ सौ, फिर से राइट मुड़ता है और कितना चलता है डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ को मैं लिख लूंगा यहाँ पर कितना 15, तो ये हो गया आपका 5, उसके बाद ये वाला 5 और उसके बाद ये वाला 5। ठीक है, तो इसको मैं 5 5 के तीन भागों में बांट दे रहा हूं। आगे देखते हैं, then he turns right from point G, यानी कि ये था आपका पॉइंट एफ, ये था आपका पॉइंट जी, और यहां से वो क्या करता है राइट मुड़ता है and moves 80 kilometre till point H. तो ये डिस्टेंस है 2, ये डिस्टेंस है 6, तो यानी कि इसके पैरेलल आ जाएगा 8 और ये है पॉइंट आपका एच। स्ट्रक्चर आपका बनकर के तैयार है, स्ट्रक्चर बनकर के तैयार है और यहाँ पर आपको मल्टीपल क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं जो कि बिल्कुल फ्री के क्वेश्चन है, फ्री के मार्क्स है, आसानी के साथ स्ट्रक्चर बनाया जा सकता था बिना किसी कठिनाई के, और इस प्रकार के प्रश्नों की हम लोगों ने चर्चा ऑलरेडी सेशन में की हुई है। तो फिलहाल बात करेंगे यहाँ पर प्रश्नों की। तो पूछा है in which direction is point D with respect to H, H के रेस्पेक्ट में पॉइंट डी किस दिशा में है, तो मैंने बताया था मैप बनाएंगे और मैप के अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो ये जो डायरेक्शन है ये क्या हो जाएगी आपकी साउथ ईस्ट। तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा साउथ ईस्ट। दूसरा पूछा है what is the shortest distance between point H and F, H और एफ के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या है। तो बेस की बात करेंगे तो 15, और परपेंडिकुलर की बात करेंगे तो कितना? आठ। तो पंद्रह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर किसके बराबर होता है? तो मैंने आप लोगों को ट्रिपलेट वैल्यू पढ़ाई है। ट्रिपलेट वैल्यू मैंने इसका जिक्र भी किया, इसकी चर्चा भी करी हुई है। तो यहाँ पर जो वैल्यू बनेगी वो बनेगी किसके? सत्रह के बराबर, और जीरो मैंने किसी में नहीं लगाया तो आंसर हो जाएगा कितना? वन सेवेंटी। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न आपको किस सेक्शन से देखने को मिला। डाइस। डाइस की बात करें तो डाइस को इसलिए ही मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ था क्योंकि बाउंसर्स आपको देखने को मिल सकते थे और ये बिल्कुल वैसा ही फेंका गया एक बाउंसर यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। इस प्रश्न की जब हम बात करेंगे तो आपको बताना है कि इस बंद पासे को जब हम खोलेंगे तो कौन से वाले खुले पासे के जैसा हो सकता है। तो यहाँ पर कुछ ऑप्शंस तो आपके हो जा रहे हैं एलिमिनेट, जैसे ऑप्शन नंबर बी एलिमिनेट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी एलिमिनेट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके जो ट्रायंगल है ये इस प्रकार से होने चाहिए थी, जैसा कि आपको ऑप्शन ए और ऑप्शन डी में देखने को मिल रहा है। अब ऑप्शन डी से जब हम बनाएंगे तो इस आकृति को हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए मैं आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस कर दे रहा हूँ और डिटेल में यहाँ पर मैं बना करके दिखा दे रहा हूँ ताकि जो लोग भी सेशन में जुड़े थे उन्हें कॉन्सेप्ट यहाँ पर समझ में आ जाए। ठीक है, चलिए जिन लोगों को भी आंसर यहाँ पर डी लग रहा था और जिन लोगों को भी आंसर यहाँ पर ए लग रहा था, दोनों लोगों को मैं डाउट बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ। दो, दोनों ही यहाँ पर आंसर देखने को मिले हैं। ठीक है, तो डाउट मैं यहाँ पर क्लियर कर दे रहा हूँ कि आप लोगों ने कहाँ गलती करी और क्यों गलती करी। जैसे कि यहाँ पर भी, चलिए इसको मैं ले जाता हूँ इधर और इसको भी मैं ले आता हूँ इधर। क्लियर। अब इन दोनों से ही हमें बनाने हैं पासे। तो देखिए इससे पासा कैसे बनाया जाएगा कि राइट में भी ट्रायंगल दिखाई दे, टॉप पर भी ट्रायंगल दिखाई दे, बॉटम में यानी कि आपको फ्रंट में भी ट्रायंगल दिखाई दे। ठीक है, अब इसको मैं करता हूँ रोटेट। क्लॉकवाइज वाला कॉन्सेप्ट आप लोगों को याद ही होगा। ठीक है, अब इसको जब मैंने रोटेट किया तो आप देख पा रहे हैं टॉप पर ट्रायंगल होगा, फ्रंट पर ट्रायंगल होगा और साइड में आपको ट्रायंगल देखने को मिलेगा, यानी कि इससे बनाया जा सकता है। लेकिन जो आपको साइड में ट्रायंगल दिखाई देगा वो किसके साथ अटैच दिखाई देगा, ऊपर वाले के साथ अटैच दिखाई देगा, और यहाँ पर ट्रायंगल आपका नीचे वाले के साथ अटैच दिखाई दे रहा है, यानी कि इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। अब इससे जब आप बनाएंगे ट्रायंगल, इससे जब आप क्लॉकवाइज वाले कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखना है, अब इससे जब आप बनाएंगे ट्रायंगल तो देखिए टॉप पर ट्रायंगल होगा, टॉप पर ट्रायंगल होगा इस प्रकार से जो आपको देखने को मिला है, फ्रंट में आपका ट्रायंगल होगा, और जो साइड वाला ट्रायंगल है वो किसके लिए है, नीचे वाले ट्रायंगल के लिए, इसलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो काफी बेहतरीन सा एक क्वेश्चन आपको देखने को मिला डाइस का, और डाइस इसीलिए डिटेल में मैंने डिस्कस किया हुआ है कि इस प्रकार के प्रश्न बिल्कुल आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो सावधानीपूर्वक आपको बनाने की आवश्यकता होती है। बात करेंगे अगले प्रश्न की जो कि सिलॉक्स पर बेस्ड है। सिलॉक्स की मैराथन क्लासेस भी मैंने कराई थी और सिलॉक्स से यहाँ पर आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिले हैं। तीन क्वेश्चन आपको सिलॉक्स के देखने को मिले जो कि बिल्कुल आसान से क्वेश्चन है, आसानी के साथ बनाए जा सकते हैं। तो फटाफट से यहाँ पर हम लोग सबसे पहले तो क्या करेंगे, स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। बोला जा रहा है सम चार्जर्स आर बैटरीज, कुछ चार्जर्स क्या है, बैटरीज हैं।
बना दिए भैया, कुछ चार्जर को बैटरी बना दिए। सम बैटरीज आर मोबाइल्स, कुछ बैटरीज क्या है, मोबाइल्स हैं, ठीक है। फिर बोला जा रहा है ऑल मोबाइल्स आर टैब्स, सारे के सारे जो मोबाइल्स हैं वो क्या है, टैब्स हैं। स्ट्रक्चर बन करके तैयार है। बात करेंगे प्रश्न की, पूछा जा रहा है सम टैब्स आर बैटरीज, तो बिल्कुल सही है। फिर बोला जा रहा है ऑल बैटरीज आर मोबाइल, तो ये हो जाएगा आपका कांड से, ये हो जाएगा आपका कांड से। फिर बोला जा रहा है सम टैब्स आर चार्जर्स, कुछ टैब्स क्या है, चार्जर्स हैं, तो ये भी हो जाएगा कांड से, यानी कि आंसर बनेगा आपका ओनली कंक्लूजन वन, यानी कि option number D right answer बन जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपको ब्लड रिलेशन पर बेस्ड देखने को मिला है, जो कि फैमिली ट्री पर आधारित एक प्रश्न है। और इस प्रश्न में क्या कुछ कॉम्प्लिकेशंस है इसके बारे में भी मैं चर्चा करूंगा कि क्यों यहाँ पर आपको कठिनाई हुई, आपको यहाँ पर कठिनाई क्यों हुई और क्या क्या यहाँ पर आपको कठिनाई देखने को मिली, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर प्रश्न आपके पास हिंदी में भी अवेलेबल है और इंग्लिश में भी अवेलेबल है। और आप अगर मेरे सेशन में जुड़े रहें तो एक बात मैं आप लोगों को बार बार समझाता हूँ कि देखो, जब हम बात करते हैं किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट की, तो सब्जेक्ट ओरिएंटेड जो लैंग्वेज होती है हमारी दोनों ही लैंग्वेजेस पर बेहतर कमांड होनी चाहिए। और यहाँ पर बिल्कुल इस लैंग्वेज पर कमांड की आवश्यकता आपको देखने को मिल रही है, क्यों मिल रही है इसका यहाँ पर मैं डिटेल में डिस्कशन आप लोगों के साथ में करने वाला हूँ। देखिए, प्रियंका अजय की पोती है, प्रियंका अजय की पोती है। अब जितने लोगों ने भी हिंदी में प्रश्न को पढ़ करके बनाया होगा, जितने लोगों ने भी प्रश्न को हिंदी में पढ़ करके बनाया होगा, पोती का मतलब क्या होता है कि अजय के बेटे की बेटी, अजय के बेटे की बेटी। और यहाँ पर आगे आपको डिटेल में जब आप इसका और इंफॉर्मेशन आप पढ़ोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि अजय का तो कोई बेटा है ही नहीं, अजय का तो कोई बेटा है ही नहीं, यानी कि आप यहाँ पर हो सकते हो कंफ्यूज, फिर आप ब्लेम करोगे। तो ब्लेम करने से अच्छा है कि यहाँ पर हम दूसरा जो लैंग्वेज है उसको हम प्रीफर कर सकते थे in case of any doubt. ऐसा मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि आप इंग्लिश में ही बनाइए, आप हिंदी में बनाइए, लेकिन जहाँ पर भी आपको डाउट हो रहा है वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, दूसरे लैंग्वेज को प्रीफर कर सकते हैं। आगे और भी यहाँ पर ऐसे बहुत सारे टर्मिनोलॉजीज देखने को मिले हैं जिसके बारे में चर्चा करने वाला हूँ। तो सबसे पहले बोला जा रहा है Ajay who is married to Priyanka is the grand daughter of Ajay. Priyanka जो है वो अजय की ग्रैंड डॉटर है, ठीक है। तो अजय का जेंडर स्पेसिफाई नहीं हुआ है और अजय की केवल दो बेटियां हैं, ऐसी इंफॉर्मेशन आपको आगे देखने को मिलेगी, तो इसलिए मैं यहाँ पर डायरेक्टली बना दे रहा हूँ। और प्रियंका का जेंडर यहाँ पर हो जाएगा स्पेसिफाई, जैसा कि बोला गया प्रियंका क्या है, अजय की ग्रैंड डॉटर है। आगे बोला जा रहा है who is married to Natasha, यानी कि अजय मैरिड है किसके साथ में, नताशा के साथ में। और मैंने कहा कि अजय और नताशा में से किसी का भी जेंडर अभी स्पेसिफाई नहीं होगा। फिर बोला जा रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, Ajay who has two daughters but no son. अब उसका जब कोई सन है ही नहीं तो उसकी पोती कैसे हो जाएगी, ठीक है, पहली चीज। दूसरा भी जो डाउट आ रहा था उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, जिसको लेकर के स्टूडेंट्स मैसेज स्प्रेड कर रहे हैं, उसके बारे में मैं बात करूंगा। Rohan is the cousin of Kartik. Rohan क्या है, कार्तिक का कजन है, तो कजन का मतलब चचेरा, ममेरा, मौसेरा, फुफेरा, भाई या बहन। ध्यान दीजिएगा, भाई या बहन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर रोहन क्या है, कजन है कार्तिक का और ब्रदर है प्रियंका का। तो इसको मैं अभी इंफॉर्मेशन को अंडरलाइन कर दे रहा हूं।
आगे जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि प्रियंका का भाई कौन है, रोहन। प्रियंका का भाई कौन है, रोहन। और ये कज़न है किसका, कार्तिक का। तो यहाँ पर हमें पता था अजय की दो बेटियां हैं, केवल दो बेटियां हैं, बेटे हैं ही नहीं। और कज़न की बात करेंगे तो कज़न में यहाँ पर जो पॉसिबिलिटी बन करके आ रही है वो ये आ रही है कि प्रियंका की मौसी, प्रियंका की जो मौसी है उनका कोई बेटा या बेटी कौन हो जाएगा, उनका कोई बेटा या बेटी कौन हो जाएगा, कार्तिक। उनका कोई बेटा या बेटी कौन हो जाएगा, कार्तिक। जैसा कि कज़न के लिए मैंने बताया कि ममेरा, मौसेरा, फुफेरा, चचेरा भाई या बहन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। जबकि हिंदी में आप देखोगे तो सीधे सीधे यहाँ पर चचेरा भाई लिख दिया गया है, तो कज़न की मीनिंग बिल्कुल भी चचेरा भाई नहीं होती, आप निश्चित रूप से नहीं कह सकते, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। Udit and Vansh are son in laws of Natasha. Udit और वंश जो है वो नताशा के दामाद है, नताशा के दामाद है। अब इनमें से उदित कौन होगा और वंश कौन होगा इसका निर्धारण हम अभी नहीं कर सकते। आगे बोला जा रहा है Vansh is married to Karishma and they have two daughters and one son. Vansh जो है वो करिश्मा के साथ में मैरिड है और उनकी दो बेटियां और एक बेटा है, तो हम बता नहीं सकते कि यहाँ पर वंश होगा या यहाँ पर वंश होगा, अभी हम इसका निर्धारण नहीं कर सकते। Udit has one son and one daughter. Udit के एक बेटा और एक बेटी है, तो इसका भी हम निर्धारण नहीं कर सकते फिलहाल। आगे बोला जा रहा है Tanisha and Smriti are daughters of Karishma. Tanisha और स्मृति जो है वो क्या है, करिश्मा की डॉटर्स है, तो यहाँ से बिल्कुल स्पेसिफाई हो जाता है कि ये हो जाएगा तनिषा और ये हो जाएगा आपका स्मृति। तनिषा और स्मृति ये दोनों क्या है, डॉटर्स हैं किसकी, करिश्मा की। तो करिश्मा मैरिड है किसके साथ में, वंश के साथ में। करिश्मा मैरिड है किसके साथ में, वंश के साथ में। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से एक और चीज़ समझ में आ गई कि जो आपका कार्तिक था वो क्या हो जाएगा यहाँ पर, male member of the family हो जाएगा। अब जाकर के वो क्या हुई है, इंफॉर्मेशन स्पेसिफाई हुई है। और ये हो जाएगा किसके लिए, उदित के लिए, ठीक है। ये हो जाएगा किसके लिए, उदित के लिए। और एक और लाइन जो मैंने छोड़ रखी थी वो ये वाली थी, Manish is the brother in law of Ajay. Manish जो है वो अजय का ब्रदर इन लॉ है। तो ब्रदर इन लॉ में कौन कौन आता है, देखिए अजय की सिस्टर का हस्बैंड हुआ तो भी ब्रदर इन लॉ, और अजय की वाइफ का भाई हुआ तो भी ब्रदर इन लॉ, यानी कि जीजा के लिए भी ब्रदर इन लॉ और साले के लिए भी ब्रदर इन लॉ। हिंदी में यहाँ पर डायरेक्टली आपको साला लिखा हुआ है, साला लिखा हुआ देखने को मिल रहा है, ठीक है। दूसरा यहाँ पर प्रेफरेंस, अगर हम अजय की सिस्टर के हस्बैंड के रूप में जब इसको कंसीडर करते हैं तो यहाँ पर हमें एक और एक्स्ट्रा मेंबर कंसीडर करना पड़ता, और ऑलरेडी इस पूरे के पूरे पजल में, इस पूरे के पूरे ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन में यहाँ पर एक मेंबर का जेंडर ऑलरेडी या एक मेंबर है कौन, ऑलरेडी उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमारे पास नहीं है। तो इसलिए मैंने कहा मिनिमम मेंबर्स में जो आपका बेस्ट डायग्राम बनेगा उसको हम प्रिफर करेंगे, लेकिन सारा कुछ डिपेंड करेगा आपके दिए गए विकल्पों पर। जब आप आंसर कर रहे होंगे तो सारा कुछ डिपेंड करेगा आपके दिए गए विकल्पों पर। हालांकि क्वेश्चन आपको इतना भी बनाने की जरूरत नहीं थी जो प्रश्न आपसे पूछा गया था। बहुत सारे बच्चों ने कोशिश किया पूरा का पूरा प्रश्न सॉल्व करने की, लेकिन यहाँ पर इस दी गई इन्फॉर्मेशन से जो प्रश्न पूछा गया था वो सिर्फ और सिर्फ इतना पूछा गया था आपका, how is Karishma related to Rohan. Karishma Rohan से किस प्रकार संबंधित है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आंसर क्या आएगा, मौसी। और यहाँ पर हिंदी में आप देखेंगे तो चाची। तो पूरा का पूरा दिमाग का बत्ती बिल्कुल आपकी गुल होने वाली थी, दिमाग की बत्ती जो है वो बिल्कुल गुल होने वाली थी। अगर आप हिंदी और इंग्लिश में प्रॉपर सामंजस्य बैठा के नहीं चलोगे ना तो फिर दिक्कत आएगी आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर जब हम मनीष की बात करेंगे, जब हम मनीष की बात करेंगे तो प्रेफरेंस मैंने कहा नताशा के भाई के रूप में रखेंगे, नताशा फिर उस केस में क्या हो जाएगी, वाइफ हो जाएगी किसकी, अजय की। सिर्फ ये प्रेफरेंस है, एक्यूरेट आंसर आप इस डायग्राम से नहीं करोगे क्योंकि ये मैंने कहा कि यहाँ पर दूसरी पॉसिबिलिटी भी बन रही है, डिपेंड करेगा आपके दिए गए विकल्पों पर। दूसरा एक और यहाँ पर समस्या आ रही थी ये वाली लाइन को लेकर के, जिसको मैंने कहा कि बहुत ज़्यादा मैसेज स्प्रेड हो रहे हैं। मनीष अजय का साला है, मनीष अजय का साला है जिसकी दो बेटियां हैं लेकिन कोई बेटा नहीं। और आगे फिर आपको देखने को मिल रहा था कि मनीष का आ, मनीष अविवाहित है, यहाँ पर देखने को मिला मनीष अविवाहित है, ठीक है। तो बहुत से बच्चे क्या कर रहे थे, बोल रहे थे सर मनीष अजय का साला है जिसकी दो बेटियां हैं, और फिर बोला जा रहा है मनीष अविवाहित है। तो मैंने आपको बार बार बताया है कि जिसका, जिसकी, जिसे, इंग्लिश में हु, ठीक है, किसके लिए आता है, सेकंड पर्सन के लिए आता है। और यहाँ पर सेकंड पर्सन कौन है, सेकंड पर्सन है अजय, सेकंड पर्सन कौन है, अजय। तो ये गलतफहमी अपने दिमाग से निकाल दीजिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा aunt, option number C. Answer exact क्या देखने को मिल रहा है, मौसी, ठीक है, चाची नहीं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न काफी आसान सा क्वेश्चन है, चाइनीज कोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है और पूछा गया यहाँ पर आपसे किसके लिए, देयर और लुक के लिए, देयर और लुक के लिए आपसे पूछा गया था कोड। और पहले ही लाइन में आपको लुक और देयर दोनों देखने को मिल रहा है और एक जो दूसरा वर्ड है वो देखने को मिल रहा है बुक के रूप में। अब बुक का हम कोड निकाल लें तो जो रिमेनिंग बचेगा वो किसके लिए हो जाएगा, लुक और देयर के लिए कोड हो जाएगा। तो बुक हमें कहाँ कहाँ देखने को मिल रहा है, तो आप देखेंगे सेकंड वाले में भी आपको बुक देखने को मिल रहा है और थर्ड वाले में भी आपको बुक देखने को मिल रहा है। सेकंड वाले से हम क्यों नहीं निकाल सकते थे, क्योंकि बुक के साथ साथ लुक भी दिया गया था, इसलिए हम सेकंड वाले से अकेले नहीं निकाल सकते थे। तो तीनों में एक आपका कोड क्या होगा, कॉमन होगा। तीनों में जो आपका कॉमन कोड है वो क्या देखने को मिल रहा है, एम ई। तीनों में जो आपका कॉमन कोड देखने को मिल रहा है वो मिल रहा है एम ई। तो एम ई यहाँ से भी आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। तो बचेगा क्या, जी एन और एल ए। आसानी के साथ इसको बनाया जा सकता था, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, पजल के रूप में यहाँ पर आपको क्वेश्चन देखने को मिला, लेकिन इतना भी नहीं कि इसको बनाया ना जा सके, ठीक है, बिल्कुल आसानी से बनेगा। सबसे पहले यहाँ पर बोला जा रहा है six people Sumit, Rahul, Sushma, Priya, Pritam and Khushi were born in different years from 95 to 2000। तो फटाफट से सबसे पहले क्या करेंगे, ईयर्स को कर लेंगे फिक्स। यहाँ पर हो जाएगा 95, 96, 97, 98, 99 और 2000। ठीक है, आगे दी गई इंफॉर्मेशन की बात करते हैं। बोला जा रहा है Pritam was born in an odd year, Pritam जो है वो एक ऑड ईयर में बॉर्न हुआ है। फिर बोला जा रहा है two people were born between Priya and Pritam, दो लोग हैं जो प्रिया और प्रीतम के बीच में है। तो यहाँ पर लिख लेंगे प्रिया, यहाँ पर लिख लेंगे हम किसको, प्रीतम को।
और इसका दूसरा तरीके से बनाया जा सकता है, ये हो सकता था प्रीतम और एक दो को छोड़ दें तो यहाँ पर प्रिया। दो पॉसिबल स्ट्रक्चर दोनों को हमने बना लिया। आगे की बात करेंगे तो बोला जा रहा है Sumit is born before Pritam but after Sushma. Sumit जो है वो प्रीतम से पहले लेकिन सुषमा के बाद। अब देखिए नंबर ऑफ पीपल कितने, छह। तो अगर इस वाले स्ट्रक्चर को हम फॉलो करते तो सुमित जो है वो प्रीतम से पहले लेकिन सुषमा के बाद, तो छह पीपल यहाँ पर फिक्स हो गए। लेकिन इसको हम फिक्स करेंगे नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी एक पॉसिबिलिटी बन रही है, इसलिए आगे की इंफॉर्मेशन को हम पढ़ेंगे। आगे की इंफॉर्मेशन में आपको दिया गया है Rahul is not born in an even year and Priya is the youngest. Priya youngest है तो देखो ये वाला स्ट्रक्चर हमारा ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ये वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक है, प्रिया यंगेस्ट है तो यानी कि यहाँ पर इस स्ट्रक्चर को हम उठा करके शिफ्ट कर लेते हैं, यहाँ पर फिक्स कर देते हैं। ठीक है, प्रिया यंगेस्ट है तो 2000 में, फिर उसके बाद चलो अलग से लिख दे रहा हूँ यहाँ पर मैं, प्रिया हो गया, फिर यहाँ पर एक दो को छोड़े तो ये हो गया आपका कौन, प्रीतम, प्रीतम के बाद ये हो गया आपका सुमित और ये हो गई सुषमा। ठीक है, अब बोला जा रहा है यहाँ पर Rahul is not born in an even year. Rahul जो है वो इवन ईयर में बॉर्न नहीं हुआ है, तो यहाँ पर एक इवन है एक ऑड है, मतलब यहाँ पर राहुल हो जाएगा ऑड वाले की जगह, और जो बचा हुआ मेंबर यानी कि खुशी वो आ जाएगी कहाँ, 98 में। और प्रश्न भी पूछा गया था आपसे who was born in year 1998, तो right answer will be option number A Khushi. Clear? चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड। और ध्यान दीजिएगा, जब मैंने आपको न्यूमेरिकल कोडिंग पढ़ाई थी तो मैंने कहा जब कभी भी इस प्रकार के संख्या पर आधारित प्रश्न हो तो जो हमारा पहला अप्रोच है वो क्या होना चाहिए, सम ऑफ प्लेस वैल्यू। पहला अप्रोच क्या होना चाहिए, सम ऑफ प्लेस वैल्यू। तो यहाँ पर हम जब बात करेंगे प्लेस वैल्यू की तो देखिए आपका जो अप्रोच है ना, आपको जाना था कहाँ, छोटे वाले प्लेस वैल्यू के साथ, आपको जाना था छोटे वाले प्लेस वैल्यू के साथ। तो लिखेंगे फटाफट से यहाँ पर गिवन वर्ड और इसकी प्लेस वैल्यू। तो गिवन वर्ड क्या है, फीलिंग। प्लेस वैल्यू लिख लेते हैं छः पाँच पाँच बारह नौ चौदह और सात। वैल्यू कितना दिया है, फोर्टी फोर, यानी कोड इसका दिया फोर्टी फोर। अब इन सब का जब हम सम करेंगे, इन सब का सम करके देख लेते हैं, बारह छः अट्ठारह दस अट्ठाईस, अट्ठाईस और सात पैंतीस, पैंतीस और चार उनतालीस दस उनचास, यानी कि फोर्टी नाइन और नाइन करेंगे तो कितना आ गया, फिफ्टी एट। संख्या कितनी बन रही है, फिफ्टी एट, जब हमने सम किया। अब फिफ्टी एट से यहाँ पर हम फोर्टी फोर कैसे बना सकते थे, तो ध्यान दीजिए नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं, सात। नंबर ऑफ लेटर्स कितने, तो मैंने नंबर ऑफ लेटर्स को ऐड करके या घटा करके, नंबर ऑफ वॉवेल्स को ऐड करके या घटा करके, इस प्रकार से आप लोगों को बताया था। तो यहाँ पर नंबर ऑफ लेटर्स के डबल को क्या कर दिया जा रहा है, माइनस कर दिया जा रहा है, किसमें से, सम ऑफ प्लेस वैल्यू में से, प्लेस वैल्यू के योग से, स्थानीय मान के योग से। तो यहाँ पर अगर ये लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे रहा है तब आपको मूव करना था दूसरे वाले गिवन वर्ड पर, और यहाँ पर भी ये लॉजिक आपको इंप्लीमेंट होता हुआ दिखाई देगा। इन द सेम वे जब हम बात करेंगे पूछे गए वर्ड के कोड की, तो यहाँ पर सिंपली लिखेंगे हम क्या, इसकी प्लेस वैल्यू। तो ये हो जाएगा कितना, पाँच और तेरह प्लस पंद्रह बीस नौ पंद्रह और चौदह, तीन और चार सात। अब करेंगे इन सब का हम सम, तो ये हो जाएगा बीस और बीस चालीस, चालीस और पंद्रह हो गया आपका कितना, चालीस प्लस पंद्रह पचपन, पचपन और तीन अट्ठावन, दस अड़सठ, अड़सठ और नौ करेंगे तो बनेगा आपका seventy seven, seventy seven plus four करेंगे एट्टी वन, नाइन्टी वन। और नाइन्टी वन में से क्या करना है हमें, फोर्टीन को माइनस करना है, नंबर ऑफ लेटर्स का डबल माइनस करना है। नंबर ऑफ लेटर्स का जब हम डबल माइनस करेंगे तो संख्या में मिले कितनी, ग्यारह में से चार गया सात, यूनिट डिजिट के साथ आप मूव ऑन कर सकते थे ऑप्शन नंबर सी के रूप में, ठीक है। और यहाँ पर बहुत सारे ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे जहाँ सिर्फ और सिर्फ यूनिट डिजिट से ही आपका काम चल सकता था, आपको पूरा का पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी। बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन अगेन आपको सिलॉग से देखने को मिल रहा है, तो फटाफट से बनाएंगे structure. Some bikes are cars, कुछ बाइक्स क्या है, कार्स हैं। सम कार्स आर बसेस, कुछ कार क्या है, बसेस हैं। फिर बोला जा रहा है ऑल कार्स आर व्हीकल्स, सारे की सारी जो कार है वो क्या है, व्हीकल्स है। बोला जा रहा है सम व्हीकल्स आर बाइक्स, कुछ व्हीकल्स बाइक्स है, तो बिल्कुल यहाँ पर आपको ये सही होता हुआ दिखाई दे रहा है। फिर पूछा जा रहा है सम बसेज आर व्हीकल्स, कुछ बसेस क्या है, व्हीकल्स है, तो ये भी आपको सही होता हुआ दिखाई दे रहा है। और पूछा जा रहा है सम व्हीकल्स आर कार्स, तो ऑब्वियस सी बात है ये भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आंसर बनेगा all conclusion one two and three follow. Clear. चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपको एनालॉगी पर बेस्ड देखने को मिल रहा है। आसान सा क्वेश्चन है और ये लॉजिक मैंने आप लोगों को सेल्फ कोडिंग में पढ़ा रखा है। यहाँ पर सिंपली क्या किया गया है, गिवन लेटर्स को, जो गिवन वर्ड, जो वर्ड के लेटर्स हैं उसको क्या किया गया, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज किया गया। कैसे, घटते क्रम यानी कि बड़े से छोटे के क्रम में। तो यहाँ पर जिस वर्ड के लिए हमसे पूछा गया, यंगर के लिए हमसे पूछा गया, यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, इसको बड़े से छोटे के क्रम में रखेंगे। तो why you के साथ जाएंगे, फिर आर के साथ जाएंगे, फिर यहाँ पर आएगा ओ, ओ पहले आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर, आसानी के साथ बनाया जा सकने वाला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देख करके ही बहुत सारे विद्यार्थियों ने इसको छोड़ दिया होगा, ठीक है, और बनता भी है, लेकिन मैंने कहा कि सेफ जोन में आ जाइए, उसके बाद आपके पास इतना सफिशिएंट टाइम रहा होगा कि आप इसको आसानी के साथ बना सकते थे। बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, बिल्कुल आसानी के साथ बनेगा। सबसे पहले बोला जा रहा है ten people are sitting in two parallel rows, one and two. One में कौन कौन बैठा है, देखो यहाँ पर टेन पीपल्स की बात करी जा रही है, फिर बोला जा रहा है in row one facing south and Dolly, Reshma, Sana, Renu and Simran are sitting in row two facing north. ठीक है, तो रो वन के मेंबर्स यहाँ पर आपको दिए गए हैं, और रो टू के आपको मेंबर्स दिए गए। रो वन वाले कहाँ देख रहे हैं? साउथ में देख रहे हैं। और रो टू वाले कहाँ देख रहे हैं? नॉर्थ में देख रहे हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। सबसे पहली लाइन यहाँ पर आपको देखने को जो मिल रही है इंफॉर्मेशन के तौर पर, वो मिल रही है Reshma sits at the extreme left end of the row. और हमें पता है रेशमा कहाँ है, रो टू में है, तो यहाँ पर बना लेंगे किसको, रेशमा को। ये होगी कौन, रेशमा। आगे की बात करें तो बोला जा रहा है Reshma faces an immediate neighbour of Bittu. Reshma जो है वो बिट्टू के तत्काल पड़ोसी को देख रही है। इट मीन्स बिट्टू के लिए एक ही पॉसिबल प्लेस है यहाँ पर। ये हो गया बिट्टू का पड़ोसी, इसको रेशमा देख रही है, ठीक है। आगे देखते हैं, Farhan sits at one of the position of the to the left of Bittu but not sits at the extreme end. और बिट्टू देख कहाँ रही है, सभी देख रहे हैं साउथ में, और इसके लेफ्ट में कौन है, फरहान है। तो फरहान एक्सट्रीम एंड पे नहीं बैठता, तो दो पोजीशंस हो सकती फरहान के लिए, या तो ये वाली या तो ये वाली। आगे बढ़ते हैं, Farhan sits at one of the position to the left of Bittu, यहां तक हो गया था, ठीक है। फिर बोला जा रहा है the one who faces Farhan sits to the immediate left of Renu. जो फरहान की तरफ देख रहा है वो रेनू के इमीडिएट लेफ्ट में है, ठीक है। तो यानी कि ये बनेगा इंफॉर्मेशन के तौर पर स्ट्रक्चर। आगे देखते हैं, आगे बोला जा रहा है Sarthak sits third to the right of Anju. Sarthak जो है वो अंजू के थर्ड राइट में बैठा। आप समझो अंजू और सार्थक को कहां पर हम फिक्स कर सकते थे। अगर अंजू को हम यहां पे रखेंगे तो एक दो तीन बन नहीं पाएगा, ठीक है। अंजू को यहां रखेंगे तो बिल्कुल बनाया जा सकता है। ये हो गया अंजू, ये हो गया Sarthak. Sarthak sits third to the right of Anju, Sarthak sits third to the right of Anju. It means यहाँ पर फरहान की पोजीशन भी क्या हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी। और जो रिमेनिंग पर्सन है, जो रिमेनिंग पर्सन है पहले में, वो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर राजन के रूप में, ये वो आपको देखने को मिलेगा राजन के रूप में, ठीक है। आगे देखते हैं, Dolly sits to the immediate right of Sana. Dolly जो है वो सना के इमीडिएट, अब जब यहाँ पर आ गई कौन, रेनू, ठीक है। अब बोला जा रहा है Dolly sits to the immediate right of Sana, it means यहां पर हो जाएगी कौन, सना, ये हो जाएगी कौन, डॉली। और जो रिमेनिंग पर्सन है, जो रिमेनिंग पर्सन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा रो टू वाला, सिमरन। रिमेनिंग पर्सन सिमरन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। प्रश्न में पूछा है हु फेसेस सिमरन, सिमरन की तरफ कौन देख रहा है, तो आंसर बनेगा यहाँ पर option number D Rajan. Answer बनेगा option number D Rajan. Clear. चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न अगेन आपको एनालॉगी पर बेस्ड देखने को मिल रहा है। और जब मैंने आपको नंबर पर बेस्ड एनालॉगी पढ़ाया था, जब मैंने आपको नंबर सीरीज पढ़ाया था, तो वहां पर मैंने आपको बार बार एक चीज पर फोकस किया था कि देखो स्क्वायर और क्यूब्स विशेष रूप से याद करके जाइएगा, ठीक है। इसके अलावा आपको प्राइम नंबर के ऊपर भी कुछ कॉन्सेप्ट्स मैंने बता रखे थे, तो दोनों ही आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिले हैं। यहाँ पर सिंपली बात करें तो आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ और आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह। दोनों का अंतर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस आठ के स्क्वायर और क्यूब का अंतर देखने को मिला। उसी प्रकार जब हम बात करेंगे तेरह के क्यूब की तो होता है इक्कीस सत्तानवे, इक्कीस सत्तानवे और तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर। सत्रह में से नौ जाएगा, आठ बचेगा, एक ही विकल्प आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यूनिट डिजिट के साथ आप जा सकते थे, पूरा का पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी। बढ़ते हैं आगे। मिसिंग टर्म, मिसिंग टर्म काफ़ी परेशान किया होगा आपको इस टॉपिक ने। यहाँ पर लॉजिक की हम सीधे चर्चा करेंगे। यहाँ पर पहले नंबर का हो रहा है मल्टीप्लाइड बाई थ्री, पहले नंबर का हो रहा है मल्टीप्लाइड बाई थ्री यानी कि बनेगा एक सौ इकहत्तर, और दूसरे नंबर का मल्टीप्लाइड बाई टू प्लस चौबीस करोगे तो संख्या बन जाएगी कितनी, एक सौ पंचानवे। उसी प्रकार यहाँ पर तिहत्तर का तीन गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ दो सौ उन्नीस प्लस उन्नीस का दो गुना करेंगे अड़तीस, दोनों को जोड़ दोगे तो संख्या बनी कितना, दो सौ सत्तावन। इन द सेम वे बयालीस का तीन गुना करेंगे तो बनेगा कितना, एक सौ छब्बीस प्लस छियालीस, संख्या बनेगी एक सौ बहत्तर, संख्या बनेगी एक सौ बहत्तर, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न अगेन आपको यहाँ पर सिलॉग से देखने को मिल रहा है। सम शर्ट्स आर पैंट्स, कुछ शर्ट्स क्या हैं, पैंट्स, कुछ शर्ट्स क्या हैं, pants. Some pants are jeans, कुछ पैंट्स क्या हैं, जीन्स हैं। ऑल जीन्स आर गारमेंट्स, सारे के सारे जीन्स क्या हैं, गारमेंट्स, सारे के सारे जीन्स क्या है, गारमेंट्स हैं। बोला जा रहा है some garments are shirt, can't say. Some garments are jeans, कुछ गारमेंट्स क्या है, जीन्स है, सही है। सम जीन्स आर पैंट्स, कुछ जीन्स क्या है, पैंट्स है, सही है। आंसर क्या बनेगा, ओनली कंक्लूजन टू एंड थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न ऑर्डर एंड रैंकिंग, याद करिए ऑर्डर एंड रैंकिंग में इस प्रकार के प्रश्न को मैंने आप लोगों को सॉल्व कराया था। U is taller than V, U क्या है, वी से लंबा है, एंड डब्ल्यू, यू डब्ल्यू से भी लंबा है, ठीक है। Y is taller than Z and U, Y जो है वो Z से भी लंबा है और Y जो है वो U से भी लंबा है, ठीक है। अब यहाँ पर Y को हम रख सकते हैं ऊपर, दोनों में रख सकते हैं। आगे देखते हैं, बट शॉर्टर देन x, लेकिन x से क्या है, y छोटा है, x से क्या है, छोटा है। बंदे हमारे पास छः। आगे बोला जा रहा है there are only two persons who are shorter than Z, Z से छोटे केवल दो व्यक्ति हैं, तो समझो Z से छोटे केवल दो व्यक्ति हैं, तो ये हो गया, यानी कि ऊपर बनेंगे तीन पोजीशन। और Z से लंबा कौन है, Y है, Z से लंबा कौन है, Y है, और Y से लंबा, Y से लंबा हमें कौन देखने को मिला, X देखने को मिला, तो दो पॉसिबिलिटी बनेगी। Y से लंबा हमें X देखने को मिला तो हमारे पास बनेगी दो पॉसिबिलिटी, ठीक है। एक या तो Y को हम यहाँ बना लें, एक या तो Y को हम यहाँ बना लें, ठीक है। Y के ऊपर में होगा X, तो X की पोजीशन यहाँ पर हो गई फिक्स, X की पोजीशन हो गई फिक्स। अब समझो बंदे हमारे पास है छः, Z से अब U, ये वाले कॉम्बिनेशन को जब हम बनाते हैं X Y U और V, X Y U और V, तो यहाँ पर हम U को रख सकते थे, यहाँ पर हम V को रख सकते थे, लेकिन हम पढ़ेंगे आगे दी गई इंफॉर्मेशन को। बोला सेकंड टॉलेस्ट पर्सन, अच्छा there are only two person who are shorter than that, second tallest person की जो हाइट है वो आपको दे रखी है, V is not shortest person, V जो है वो आपका शॉर्टेस्ट पर्सन नहीं है। अब हमें पता है कि यू जो है वो वाई से छोटा है, यू जो है वो वाई से छोटा है और यू से छोटा कौन है, डब्ल्यू। अगर इसको यहाँ पर हम फिक्स करते हैं, देखो इसको यहाँ पर अगर हम फिक्स करते हैं तो यू से छोटे दो बंदे हमें चाहिए, तो यू से छोटे दो बंदे हमें यहीं पर मिल सकते हैं, यू से छोटे बंदे हमें दो यहीं पर मिल सकते हैं, ये वाला आपका कंडीशन हो जाएगा कैंसिल। और यू से छोटे दो बंदे कौन कौन, डब्ल्यू और वी, तो ये हो जाएगा आपका वी और ये हो जाएगा आपका डब्ल्यू, क्योंकि बोला क्या गया है V is not shortest person, V is not shortest person, तो एक कंडीशन आपकी कैंसिल हो गई, दूसरी कंडीशन आपकी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। और बोला गया है जो सेकंड शॉर्टेस्ट पर्सन है, जो second shortest person, second tallest person है, sorry second tallest person has height of 175, यानी कि यहाँ पर y की जो हाइट है वो कितनी है, 175 सेंटीमीटर है, ठीक है। How many person are taller than U, U से टॉलर कितने बंदे हैं, तो आंसर हो जाएगा 2। फिर पूछा जा रहा है what is the possible height of X, X की हाइट कितनी, तो जो भी होगी 175 से क्या होगी, ज्यादा होगी, एक ही विकल्प है ऑप्शन नंबर ए। क्लियर। तो इस प्रकार से इसको भी आप बना सकते थे, दो प्रश्न यहाँ पर भी आप आसानी के साथ बना सकते थे। अब बात करेंगे इस प्रश्न की जो कि काफी लेंदी है और मुझे ऐसी उम्मीद है कि आप में से मोस्टली बच्चों ने इस क्वेश्चन को भी क्या किया है, छोड़ा है। प्रश्नों का स्तर नो डाउट अच्छा है, लेकिन मैंने कहा कि अगर आप एक प्रॉपर स्ट्रेटजी को फॉलो करते हैं तो आसानी के साथ आप इतना क्वेश्चन आसानी के साथ बना सकते थे कि आप आधे टाइम में सेफ जोन में आ सकते थे, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को भी। 10 व्यक्तियों की बात की जा रही है, बोला जा रहा है यहां पर सबसे पहले some are facing north and some are facing south, not more than 4 people are facing south, चार से ज्यादा व्यक्ति साउथ में नहीं देख रहे हैं, और बोला है person sitting at extreme ends are facing opposite directions, ठीक है। तो इस इंफॉर्मेशन को हम आगे क्या करेंगे, यूटिलाइज करेंगे। R sits third to the left of S, R sits third to the left of S, तो अगर एस कहाँ देख रहा है, एक कंडीशन बना सकते हैं नॉर्थ में, एक कंडीशन बना सकते हैं एस कहाँ देख रहा है, साउथ में। तो R sits third to the left of S, तो आर यहाँ हो जाएगा, R sits third to the left of S, तो आर यहाँ हो जाएगा। और बोला है दोनों कहाँ देख रहे हैं, सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं, तो मतलब यहाँ पर दोनों साउथ हो गए और यहाँ पर दोनों नॉर्थ हो गए। और आगे बोला है and one of them sits at extreme end, और इनमें से क्या है, कोई एक कहाँ बैठा है, एक्सट्रीम एंड पर बैठा है, वो राइट एंड भी हो सकता है, वो लेफ्ट एंड भी हो सकता है, लेकिन पॉसिबिलिटी बनाने के बजाय अगली लाइन आप यहाँ पर जब पढ़ोगे तो बोला है who faces south sits four to the left of R, there are, यहाँ पर बोला है extreme end, T who faces south sits four to the left of R, T जो कि साउथ देख रहा है वो आर के फोर्थ लेफ्ट में, मतलब एक्सट्रीम एंड पर यहाँ पर ऐसा आ जाएगा, 1 2 3 4। टी जो कहाँ देख रहा है, T who faces south sits four to the left of R, यानी कि टी देख रहा है यहाँ पर आपका साउथ में। इसके लिए जब आप जाएंगे तो टी कहाँ बैठा, आर के फोर्थ लेफ्ट में, 1 2 3 4, ये हो जाएगा कौन, टी देख कहाँ रहा है, साउथ। इसका मतलब ये हो गया कि एस आपका कहाँ हो गया, एक्सट्रीम एंड पर हो गया, तो एस के यहाँ पर लेफ्ट में हो जाएंगे कितने बंदे, 9 बंदे, और एस के यहाँ पर लेफ्ट में हो जाएंगे 9 बंदे। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9। उसी प्रकार यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10 बंदों का जो सिटिंग बनाना था वो बन करके तैयार है। आगे पढ़ते हैं, There are as many people sitting between T and V as between V and Y, who sits to the right of R. ठीक है, अब समझो टी और वी के बीच में अगर एक्स बंदे हैं तो वी और वाई के बीच में भी एक्स बंदे होंगे। और वाई कहाँ बैठ रहा है देखो ध्यान से, who sits to the right of R, R के राइट में हम वाई को ले जाएंगे। तो इस बात का विशेष ध्यान दीजिए कि यहाँ पर जो बीच की संख्या है वो एक ऑड नंबर होनी चाहिए। ठीक है, ऑर्डर एंड रैंकिंग में इसको हम लोगों ने सीखा था। तो आर के राइट में बैठेगा कौन, आर के राइट में बैठेगा वाई। बोला है Y who sits to the right of R, R के राइट में बैठेगा कौन, वाई। अब आर के राइट, राइट में वाई के लिए दो पोजीशन है, या तो ये वाली है या तो ये वाली है। अगर यहाँ पर हम वाई को बैठाते हैं तो बीच में हमको वी भी चाहिए, इनके बीच नंबर, जो नंबर ऑफ पर्सन है देखिए कितने, एक दो तीन चार। तो मैंने क्या कहा, ऑड नंबर होना चाहिए। मैंने क्या कहा, ऑड नंबर होना चाहिए, मतलब वाई की पोजीशन हो जाएगी फिक्स यहाँ पर एक दो, यहाँ पर हो गया वी और यहाँ पर एक दो बंदे आपको देखने को मिल रहे हैं। द सेम वे बोला है वाई आर के राइट में है तो ये हो जाएगा वाई, एक पर्सन दो पर्सन, यहाँ पर हो जाएगा आपका वी, एक पर्सन दो पर्सन आपको देखने को मिल रहा है टी। ठीक है, यहाँ पर थे हम लोग। ठीक है, उसके बाद देखते हैं immediate neighbours of Y faces the same direction. जो वाई के पड़ोसी हैं वो क्या देख रहे हैं, समान दिशा में देख रहे हैं। तो वाई का पड़ोसी ऐसे, यानी कि ये वाला बंदा भी कहाँ देखेगा, नॉर्थ देखेगा। वाई का पड़ोसी ऐसे, मतलब ये वाला बंदा भी कहाँ देखेगा, साउथ देखेगा। ठीक है, आगे बोला जा रहा है U sits fourth to the left of V. U जो है वो वी के फोर्थ टू द लेफ्ट में है। तो यहाँ पर देखोगे एक दो तीन चार, फोर्थ में जगह खाली नहीं है, इसका मतलब वी देखेगा कहाँ, नॉर्थ में। एक दो तीन चार, यहाँ पर हम बैठा लेंगे यू को। इन द सेम वे यहाँ पर हम बात करेंगे वी देखेगा साउथ में, और जैसे ही वी साउथ में देखेगा वैसे ही ये वाली पॉसिबिलिटी आपकी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि बोला गया था ओनली फोर पर्सन, यानी कि not more than four person जो है वो आपके साउथ में नहीं देख रहे, not more than four people are facing south. चार से अधिक व्यक्ति साउथ में नहीं देख सकते, इसलिए ये वाली कंडीशन हो चुकी है आपकी कैंसिल। क्लियर? चलिए देखते हैं आगे। U sits four to the left of V हो गया। Two people sits between Q and W, Q और डब्ल्यू के बीच में दो व्यक्ति हैं। Q is not facing south, और क्यू कहाँ देख रहा है, नॉर्थ में देख रहा है, और क्यू और डब्ल्यू के बीच में दो व्यक्ति हैं। ठीक है, तो ये ऐसे भी हो सकता है। और यहाँ पर अभी हम फिक्स नहीं कर सकते क्योंकि दो पॉसिबिलिटी है, या तो यहाँ होगा या तो यहाँ होगा। ठीक है, दो पॉसिबिलिटीज है तो इसको अभी हम फिक्स नहीं कर सकते। आगे बढ़ते हैं। Immediate neighbours of V are facing opposite directions. V के जो पड़ोसी हैं वो अपोजिट डायरेक्शंस में देख रहे हैं, तो ये नॉर्थ में देख रहा है तो ये कहाँ देखेगा, साउथ में देखेगा। हाँ, अगर यहाँ पर लिखा होता टू दैट ऑफ वी तो मतलब वी नॉर्थ में देख रहा है तो उसके पड़ोसी साउथ में देखते। तो ये आपको बैंकिंग के एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं इस प्रकार के इंफॉर्मेशन, इस प्रकार के क्वेश्चंस। ठीक है, आगे देखते हैं।
P and U are immediate neighbours of T. P और यू जो है वो क्या है, टी के पड़ोसी, मतलब पी यहाँ पर हो जाएगा। अभी क्यू और डब्ल्यू के लिए पोजीशन फिक्स हो गई और क्यू नॉर्थ में देख रहा है, मतलब ये हो जाएगा क्यू, ये हो जाएगा डब्ल्यू और बचा हुआ व्यक्ति हो जाएगा आपका एक्स, बचा हुआ व्यक्ति हो जाएगा आपका एक्स, ठीक है। P and U are immediate neighbours of T, X is third to the right of P, और एक्स कहाँ है, पी के थर्ड राइट में है, इट मींस पी कहाँ देखेगा, पी देखेगा आपका साउथ, एक दो तीन, तभी यहाँ पर आपको एक्स देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे देखते हैं, U faces the same direction as Y, U उसी दिशा में देख रहा है जो कि वाई की डायरेक्शन है, जो कि क्या है, वाई की डायरेक्शन है, तो वाई की डायरेक्शन देखते हैं, यहाँ पर कोई एक लाइन मिस हुई है, लेकिन जब हम बात करेंगे एक्स की डायरेक्शन की तो ये हमें पता है कि जो एक्सट्रीम एंड पर बैठे हुए व्यक्ति हैं वो दोनों के दोनों कहाँ देख रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में देख रहे हैं, मतलब एक्स का डायरेक्शन यहाँ पर हो जाएगा साउथ, ठीक है। अब देख लेते हैं वाई और यू की डायरेक्शन कहाँ पर मिस हो रही है। यू और वाई की direction, U sits four to the left of V, फिर से एक बार फटाफट देख लेते हैं यू और वाई की डायरेक्शन कहाँ मिस हो रही है, यू और वाई से संबंधित इंफॉर्मेशन कहाँ हमें देखने को मिल रही है। U sits four to the left of V, two people sits between Q and W, ठीक है। Q is not facing south, immediate neighbours of V are facing opposite directions, V के पड़ोसी जो है अपोजिट डायरेक्शंस में देख रहे हैं, ये भी ठीक है। P and U are immediate neighbours of T, P और यू जो है ठीक है। X is third to the right of P, ये भी ठीक है। Immediate neighbours of T are facing opposite direction, T के जो पड़ोसी हैं वो अपोजिट डायरेक्शन देख रहे हैं, तो यहाँ से ये इन्फॉर्मेशन निकल करके आ गई। और यहाँ पर बोला जा रहा है U faces the same direction as Y, it means Y भी कहाँ दिखेगा, नॉर्थ में दिखेगा। क्लियर। तो फाइनल स्ट्रक्चर आपका यहाँ पर बन करके तैयार है। अब बात करेंगे यहाँ से पूछे गए प्रश्नों की, बात कर लेते हैं यहाँ से पूछे गए प्रश्नों की, जो प्रश्न आपको यहाँ से देखने को मिल रहा है। चलिए बात करेंगे पहले प्रश्न की, विषम का पता लगाएं, वाई पी एक्स और डब्ल्यू। तो वाई देख रहा है कहाँ, नॉर्थ, पी देख रहा है साउथ, एक्स देख रहा है साउथ और डब्ल्यू देख रहा है साउथ, तो अलग कौन सा हो जाएगा, अलग हो जाएगा वाई, अलग हो जाएगा आपका वाई। फिर बोला जा रहा है आर के दाएं बैठे लोगों की संख्या, आर के दाएं कितने लोग बैठे, तीन, डैश के दाएं बैठे लोगों की संख्या के समान है, तो पी के दाएं में भी तीन व्यक्ति हैं, यानी कि यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका पी। और फिर पूछा जा रहा है डब्ल्यू आर से संबंधित है, डब्ल्यू अगर आर से संबंधित है तो यहाँ पर डब्ल्यू और आर अपोजिट डायरेक्शन है और इनके बीच में एक व्यक्ति है, किसी भी तरीके से इस इंफॉर्मेशन को यूज किया जा सकता है। फिर आगे दिया टी एक्स से संबंधित है, टी और एक्स के बीच में भी एक व्यक्ति है, तो पूछा है आपसे उसी प्रकार पी किससे संबंधित होगा। तो देखो यहाँ पर डायरेक्शन के हिसाब से तो हम आंसर नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर पहला जो इन्फॉर्मेशन दिया गया था वो आपको दिया गया था डब्ल्यू और आर का, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन देख रहे थे, बीच वाला नॉर्थ देख रहा था। फिर पी और टी की बात, पी और बात करी जा रही किसकी, टी और एक्स की बात करी जा रही, तो यहाँ पर दोनों सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं, इसलिए डायरेक्शन का सेंस तो यहाँ पर बनता नहीं है। और बीच में बैठा हुआ व्यक्ति कौन है, यू। पूछा है पी के लिए, तो पी के लिए यहाँ पर आंसर हो सकता था क्या, टी भी हो सकता था। पूछा है निम्न में से कौन पी से संबंधित है, तो यहाँ पर यू भी हो सकता है एक व्यक्ति को छोड़ करके और एक व्यक्ति को छोड़ करके वी भी हो सकता है, लेकिन जब हम बात करेंगे विकल्पों की तो विकल्प में आपको केवल और केवल वी देखने को मिल रहा है, तो आंसर आप मार्क करेंगे वी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन नंबर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो देखिए मैंने आपको बार बार बताया था कि प्राइम नंबर और इस प्रकार के लॉजिक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस भी सॉल्व कराए थे, तो इनका जो डिफरेंस है वो प्राइम नंबर का डिफरेंस यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। तो बात कर लेते हैं डिफरेंस की, जैसे कि पहला नंबर दिया है तीन सौ बावन, थ्री फिफ्टी टू, दूसरा नंबर दिया है टू एट्टी फाइव, तीसरा नंबर यहाँ पर पूछा गया है, फिर यह है वन सिक्सटी फाइव, एक सौ बारह और पैंसठ। तो सबसे पहला काम आपको कर लेना था, डिफरेंस निकाल लेना था। एक सौ बारह और पैंसठ के डिफरेंस की बात करेंगे तो यहाँ पर बचेगा आपका पैंतीस प्लस बारह सैंतालीस, क्या है, एक प्राइम नंबर है। एक सौ बारह और पैंसठ के डिफरेंस की जब हम बात करेंगे तो बारह तीन पंद्रह और पचास यानी कि तिरपन। तो सैंतालीस के बाद अगला प्राइम नंबर तिरपन आपको देखने को मिलता है। उसी प्रकार यहाँ पर भी जब आप डिफरेंस की बात करेंगे तो डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा तीन सौ बावन पचासी यानी कि पंद्रह और बावन हो गया सड़सठ, सिक्सटी सेवन, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपके दो प्राइम नंबर आएंगे, ये क्रमागत आपके प्राइम नंबर्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, कॉन्जिक्यूटेंट आपको प्राइम नंबर देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले तिरपन के बाद अगला प्राइम नंबर आपको देखने को मिलता है कौन सा, सत्तावन। सत्तावन के बाद अगला प्राइम नंबर देखने को मिलेगा इकसठ। तो एक सौ पैंसठ क्या करोगे, प्लस सत्तावन करोगे तो सात पाँच बारह, सॉरी सत्तावन नहीं, तिरपन के बाद आएगा फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन, सत्तावन तो उन्नीस या सत्तावन होता है, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा आपका सिक्सटी वन, ठीक है। तो यहाँ पर एक सौ पैंसठ में जब आप 59 ऐड करोगे तो यूनिट डिजिट बनेगा फोर और एक ही विकल्प आपको देखने को मिल रहा है, एक ही विकल्प आपको देखने को मिल रहा है दिए गए ऑप्शंस में, ठीक है। अब बात करेंगे अगले प्रश्न की, यह भी आपको पजल पर फॉर्म एक बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। प्रश्न की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर बोला जा रहा है five students P Q R S T studies in different school U V W and X, ठीक है, अलग अलग स्कूलों में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, स्कूलों को पहले कर लेते हैं फिक्स। कौन कौन से स्कूल हैं, U V W X and Y, ठीक है, ये स्कूल को हमने कर लिया fix. Each one likes only one subject, प्रत्येक क्या करते हैं, एक विषय को भी पसंद करते हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है फिर R studies in U, R कहाँ पढ़ता है, यू में पढ़ता है, आर पढ़ता है यू में। Q does not like geography, Q को ज्योग्राफी पसंद नहीं है, क्यू को ज्योग्राफी पसंद नहीं है, तो इसको लिख लेते हैं हम, क्यू को ज्योग्राफी पसंद नहीं है, ठीक है। फिर बोला जा रहा है S likes history and studies in V, S क्या करता है, हिस्ट्री पसंद करता है और कहाँ पढ़ता है, वी में पढ़ता है।
The student of Y likes science, student of Y likes science. T likes English but he is neither from W nor Y. T को इंग्लिश पसंद है लेकिन वो डब्ल्यू से भी नहीं है और वाई से भी नहीं, तो एक्स में हो सकता था। एक ही पोजीशन आपको बच रही है यहाँ पर, किसके लिए? एक्स के लिए। और ये क्या हो जाएगा? इंग्लिश। ये क्या हो जाएगा? इंग्लिश। ठीक है, आगे देखते हैं। Q studies in W, Q कहाँ पढ़ता है? डब्ल्यू में पढ़ता है। अब क्यू डब्ल्यू में पढ़ता है तो बचा कौन यहाँ पर? पी, पी यहाँ जाएगा। अब क्यू हमें पता है ज्योग्राफी नहीं पसंद करता तो ज्योग्राफी यहाँ नहीं होगा तो ज्योग्राफी यहाँ पर हो जाएगा, और बचेगा क्या हमारे पास? मैथमेटिक्स। तो बिल्कुल आसानी के साथ यहाँ पर आप आंसर कर सकते थे। पूछा है which of the following students like mathematics, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्यू क्या करता है? मैथमेटिक्स लाइक करता है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपको कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड देखने को मिल रहा है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। सिंपली क्या किया गया यहाँ पर देखो, एस का प्रीवियस लेटर और एस का नेक्स्ट लेटर, फिर पी का प्रीवियस लेटर और पी का नेक्स्ट लेटर। इस प्रकार पूछे गए वर्ड की जब हम बात करेंगे, पूछा गया मॉडर्न के लिए, तो एम का प्रीवियस लेटर क्या हो जाएगा? एल, और एम का नेक्स्ट लेटर क्या हो जाएगा? एन। तो शुरुआत करेंगे एल एन के साथ, एक ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। ओ का प्रीवियस लेटर क्या होता है? एन, और अगला लेटर क्या होता है? क्यू, एन सॉरी अगला लेटर होगा पी, एन पी। ठीक है, बाकी के सभी विकल्पों में देखने को मिल रहा है। आगे देखते हैं, डी, डी का प्रीवियस लेटर सी यानी कि तीन और पाँच, फिर यहां पर बनेगा आपका चार और छः, चार और छः। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका? राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो देखो यहाँ पर स्टूडेंट ने क्या किया, जिनका भी ये प्रश्न पत्र है बनाया है बड़े कॉन्फिडेंस के साथ, लेकिन विकल्पों के चयन में इन्होंने करी है गलती, विकल्पों के चयन में करी है गलती। तो हमें इसीलिए मैंने बोला था कि पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है, एकदम कूल एंड काम होकर के हमें बनाना है। साथ ही साथ पहले डिसाइड कर लेना कि किन क्वेश्चंस को हमें अटेम्प्ट करना है। छोड़ने वाले तो छोड़ दीजिए, लेकिन किन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है ये पहले डिसाइड करिए। और जो सबसे पहला आपका टारगेट होना चाहिए था वो ये होना चाहिए था कि आप पूरे के पूरे क्वेश्चंस को विजिट करें। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। आसान सा क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, पासे पर संबंध, पासे पर आधारित पूछा गया है यहाँ पर किसके अपोजिट? एच के अपोजिट। एक आपका कॉमन सरफेस है तो एच से पी से जाएंगे क्लॉकवाइज तो मिलेगा एच, और यहाँ पर पी से जाएंगे क्लॉकवाइज तो मिलेगा के, आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपको अगेन एनालॉगी पर बेस्ड देखने को मिल रहा है, हालांकि यहाँ पर लॉजिक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। देखो यहाँ पर चार का गुणा छह में करोगे तो चौबीस मिलेगा, यानी कि चार से दो बड़ी संख्या में मल्टीप्लाई कर दिए। उसी प्रकार नौ सते तिरसठ मिलेगा, सात का गुणा इससे दो बड़ी संख्या में कर दिए। दो का गुणा चार में करोगे, दो का गुणा इससे दो बड़ी संख्या में कर दिए। तीन का गुणा पाँच में कर दिया, यानी कि तीन का गुणा इससे दो बड़ी संख्या में कर दिए, तो अगली संख्या में देखने को मिले। लेकिन ये वाली संख्या में कैसे देखने को मिल रही है इसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चौबीस से ये छह सौ अड़तालीस जो बना है वो कैसे बना है, तो चौबीस की अगली संख्या क्या होती है पच्चीस, और पच्चीस का स्क्वायर करेंगे तो छह सौ पच्चीस, ठीक है। प्लस इसमें क्या कर दिए, चौबीस की पिछली संख्या यानी कि तेईस को जोड़ा गया है, चौबीस की पिछली संख्या यानी कि तेईस को जोड़ा गया है। उसी प्रकार आंसर जो बनेगा वो आपका देख पा रहे हैं यहाँ पर पंद्रह की अगली संख्या सोलह, सोलह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ छप्पन, प्लस इसमें क्या करेंगे पंद्रह की पिछली संख्या चौदह को जोड़ेंगे तो संख्या मिलेगी हमें दो सौ सत्तर। तो यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर, बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न coded form of blood relation पर बेस्ड देखने को मिल रहा है। फर्स्ट पर्सन का रिलेशन सेकंड पर्सन से, तो मैंने क्या कहा राइट टू लेफ्ट का अप्रोच आपको फॉलो कर लेना था। प्लस का मतलब यहाँ पर दिया गया हस्बैंड, प्लस का मतलब यहाँ पर मार्कर ब्लैक कर लेता हूँ, प्लस का मतलब दिया गया हस्बैंड तो लिख लेता हूँ हस्बैंड। डॉलर का मतलब दिया गया है मदर, तो यहाँ पर लिख लेंगे मदर। परसेंटेज का मतलब दिया गया है यहाँ पर फादर, तो यहाँ पर लिख लेंगे फादर। डॉलर का मतलब यहाँ पर है मदर, तो लिख लेंगे मदर। और प्लस का मतलब दिया है हस्बैंड, तो लिख लेंगे हस्बैंड। ठीक है, अब आसानी के साथ बना सकते हैं। U is the maternal grandfather of N. U क्या है, एन का मैटरनल ग्रैंडफादर, देख लेते हैं ये इनकी माता और माता का पिता, मतलब बिल्कुल सही है। ठीक है, आगे देखते हैं। टी इज द मदर, पूछा क्या है इनकरेक्ट, इनकरेक्ट वाला हमसे पूछा है। T is the mother in law of I, T क्या है आई की मदर इन लॉ, देख लेते हैं ये इनके हस्बैंड हो गए और हस्बैंड की माता यानी कि सास, ठीक है, ये भी करेक्ट है। U is the son of P, U क्या है पी का बेटा है, देख लेते हैं ये इनकी हो गई माता और माता का हस्बैंड यानी कि ऑब्वियस सी बात है ये एक मेल मेंबर है यू, तो क्या हो जाएगा बेटा हो जाएगा, तो ये भी सही है। अब आखिरी वाले को चेक नहीं करना था, चुपचाप से आंसर मार्क करके चले आना था, क्योंकि यही क्या बनेगा आपका राइट आंसर बनेगा। बढ़ते हैं आगे, देखो कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड एक और क्वेश्चन देखने को मिला। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो कोडिंग डिकोडिंग से संबंधित आपको ये तीसरा चौथा क्वेश्चन देखने को मिला और एनालॉगी को भी कंसिडर कर लेंगे तो वो भी आपके कोडिंग डिकोडिंग के कॉन्सेप्ट पर ही बेस्ड था। इसी प्रकार नंबर एनालॉगी की बात करें, नंबर सीरीज की बात करें तो यहाँ से भी आपको प्रश्न देखने को मिले और इन सेक्शंस को मैं हमेशा बोलता था कि यहाँ से आपको ढेरों क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और मिले भी हैं। ठीक है, यहाँ पर भी बिल्कुल आसान सा लॉजिक है। देखो पहले दो लेटर्स को हमने क्या कर दिया, प्लेस वैल्यू को ऐड कर दिया तो बना पच्चीस, पच्चीस प्लेस वैल्यू होती है वाई की, और लास्ट के दो लेटर्स की प्लेस वैल्यू को ऐड कर दिया तो बना चौदह, चौदह प्लेस वैल्यू होती है एन की। उसी प्रकार यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है दो दो लेटर की प्लेस वैल्यू का सम अट्ठारह पाँच तेईस के रूप में, तेरह एक चौदह के रूप में और नौ और चौदह तेईस के रूप में। ठीक है, पूछा किसके लिए गया, लेफ्ट के लिए पूछा गया तो बारह पाँच सत्रह यानी क्यू और छः और बीस छब्बीस, तो क्यू जेड क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपको पजल पर बेस देखने को मिल रहा है, तो फटाफट से इसको भी हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। Seven boxes named K L M N O P and Q are arranged one above the other but not necessarily in the same order. ठीक है, N is placed on one of the place above Q. N जो है वो Q से ऊपर कहीं पर रखा गया है, N को Q से ऊपर कहीं पर रखा गया है, बट बिलो L, लेकिन L के नीचे। The number of boxes placed above O is one less than the number of boxes below K. O के ऊपर जितने बॉक्स हैं उनकी संख्या K के नीचे रखे बॉक्सों से क्या है, एक कम है। ठीक है, तो इस प्रकार से इस इंफॉर्मेशन को हम लिख सकते थे। Only two boxes are placed between K and L. K और L के बीच में केवल केवल दो बॉक्सेस हैं।
ठीक, के और एल के बीच में केवल दो boxes of which the second box is immediately placed above P, जिनमें से सेकंड वाला यानी कि एल जो है वो पी के जस्ट ऊपर रखा गया है, तो यहाँ पर हम बना लेंगे पी को और यहाँ पर हम बना लेंगे पी को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Q is placed below both O and K। Q जो है वो O के भी नीचे है और Q जो है वो आपका K के भी नीचे है, but it is not lower most, लेकिन बॉटम पे नहीं है, लोअर मोस्ट नहीं है। ठीक है, लोअर मोस्ट नहीं है। इंफॉर्मेशन हमने सारी लिख ली। अब बारी है हिट एंड ट्रायल की। अब बारी है हिट एंड ट्रायल की। तो कैसे करते हैं हिट एंड ट्रायल समझिए। व्यक्ति कितने थे? सात व्यक्ति थे सात। यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, पांच पोजीशन हम बना चुके हैं। अब अगर हम ध्यान दें तो देखिए एल के नीचे में एन को भी आना था और क्यू को भी आना था, एन को भी आना था और क्यू को भी आना था। तो एल के नीचे में हम एन को भी रखना है, क्यू को भी रखना है, और क्यू लोअर मोस्ट नहीं है तो ये हो जाएगा आपका क्यू, ये हो जाएगा आपका एन। ठीक है, ये हो जाएगा एन। लेकिन यहाँ पर देखोगे तो के के नीचे नंबर ऑफ पर्सन कितने, छः, तो ओ के लिए पोजीशन ही नहीं बची पांच वाली, तो ये कंडीशन हो जाएगी कैंसिल, यानी कि ये वाली कंडीशन हो जाएगी कैंसिल। इसको बोलते हैं हिट एंड ट्रायल। अब समझिए क्यू जो है वो के के भी नीचे है, क्यू जो है वो क्या है, के के नीचे है, और यहाँ पर पर्सन कितने हो चुके हैं, एक दो तीन चार। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, एक व्यक्ति को यहाँ रख सकते हैं। ठीक है, और ओ भी क्या है, देखो एल के नीचे यहाँ पर हमें चाहिए एन और क्यू, एल के नीचे हमें चाहिए एन और क्यू, और क्यू लोअर मोस्ट पे नहीं बैठा है। व्यक्ति कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच। ठीक है, यानी कि एक तो ये हम हमें बनाना ही पड़ेगा क्योंकि हमें पता है क्यू लोअर मोस्ट पर नहीं हो सकता। तो एक कंडीशन ये बचती है और एक कंडीशन क्या बचती है, एक दो तीन। ठीक है, दो हमारे पास कंडीशंस है। अब इसमें हम क्या करेंगे, देखो के के नीचे हमें कितने व्यक्ति चाहिए और ओ वाली कंडीशन भी सेटिस्फाई होनी चाहिए, ओ वाली कंडीशन भी क्या होनी चाहिए, सेटिस्फाई होनी चाहिए। तो सबसे पहले एल के नीचे हमें चाहिए एन और क्यू, एल के नीचे हमें चाहिए एन और क्यू, एल के नीचे हम एन को रखेंगे और क्यू को रखेंगे, और ओ के नीचे क्या है, के है, ओ के नीचे क्या है, के है, तो ओ यहाँ पर क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, ओ यहाँ पर क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर ओ के लिए दो पॉसिबिलिटी है तो इसकी चर्चा हम आगे करेंगे, ओ के लिए दो पॉसिबिलिटी, लेकिन ओ यहाँ पर क्या हो गया, फिक्स हो गया। अब के के नीचे हमें चाहिए यहाँ पर क्यू भी और एन भी, के के नीचे हमें चाहिए क्यू भी और एन भी। तो पहले कंडीशन की बात कर लेते हैं, ओ के ऊपर दो व्यक्ति एक्स माइनस वन, के के नीचे तीन व्यक्ति, कंडीशन क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है, कंडीशन क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है। अब एल के नीचे हमें चाहिए क्या, एन और क्यू, एल के नीचे हमें चाहिए क्या, एन और क्यू, और एन कहाँ होगा, क्यू से ऊपर होगा, तो ये हो जाएगा आपका एन, ये हो जाएगा क्यू, और जो रिमेनिंग आपका बॉक्स है एम, वो आ जाएगा बॉटम मोस्ट। ठीक है, तो इस प्रकार से आप हिट एंड ट्रायल से इसको बना सकते थे। ठीक है, पूछा क्या गया यहाँ पर, पहला प्रश्न, how many boxes are placed below N, N के नीचे कितने हैं, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर टू। फिर पूछा है which of the following statement is true, two boxes are placed above P, गलत है। Q is kept immediately below M, Q M के बिलो में नहीं है। L is at the top most, ठीक है, एल कहाँ है, सबसे ऊपर है, तो ये वाला क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यहाँ पर आपको नंबर सीरीज पर बेस्ड देखने को मिल रहा है, ठीक है, देखते हैं यहाँ पर लॉजिक क्या बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। और ये खतरनाक सा सीरीज है, खतरनाक सा यहाँ पर आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर जो लॉजिक लग रहा है, मैं डायरेक्ट लॉजिक पर आता हूँ, ठीक है। लॉजिक ये जो है, ये जो नंबर आपको तेरह दिखाई दे रहा है, ये टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर करके बनी, बनाई गई संख्या है। फिर अगला जो नंबर आपको चौंतीस दिखाई दे रहा है वो तीन का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर करके बनाई गई संख्या है। फिर उसके बाद जो आपको सेवेंटी फोर दिखाई दे रहा है वो क्या है, पाँच का स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर करके बनाई गई संख्या है। फिर वन सेवेंटी जो आपको दिखाई दे रहा है वो सात का स्क्वायर प्लस ग्यारह का स्क्वायर करके बनाई गई संख्या है। दो सौ नब्बे जो आपको दिखाई दे रहा है ग्यारह का स्क्वायर प्लस तेरह का स्क्वायर करके बनाई गई संख्या है। और इसके बाद वाला जो आंसर बनेगा वो बनेगा आपका, यहीं पर लिख देता हूँ, तेरह का स्क्वायर प्लस सत्रह का स्क्वायर करके बनाई गई संख्या। अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो दो के बाद तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, क्या है सभी प्राइम नंबर। यहाँ पर देखिए तीन के बाद पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, सभी क्या है प्राइम नंबर। और मैंने बार बार फोकस किया है प्राइम नंबर पर, स्क्वायर्स पर एंड क्यूब्स पर। तो फिलहाल बात कर लेते हैं हम आंसर की। तो तेरह का स्क्वायर होता है वन सिक्सटी नाइन और सत्रह का स्क्वायर होता है दो सौ नवासी। आंसर बनेगा यूनिट डिजिट एट के साथ, एक ही विकल्प है। आंसर मार्क करिए और आगे बढ़िए। एक और प्रश्न नंबर सीरीज पर बेस्ड देखने को मिल रहा है, आसानी के साथ बनाया जा सकता था। Into three plus three, into three plus three, यहाँ पर भी into three plus three, into three plus three के साथ जाओगे तो यूनिट डिजिट मिलेगा तीन, एक ही विकल्प में देखने को मिल रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये तो हो गई बात रीजनिंग की। इसी प्रकार से आपको मैथ्स का भी बहुत ही जल्द सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जाने वाला है। और इसके बाद एक और एनालिसिस लेकर के आएंगे हम लोग, जहां पर हम बात करेंगे विद इन टाइम, यानी कि हार्डली अगर मैं बात करूं तो दस से बारह मिनट में, दस से बारह मिनट में कैसे हम रीजनिंग में पंद्रह प्लस क्वेश्चंस को आसानी के साथ अटेम्प्ट कर सकते थे। बाकी मैंने आपको बताया था कि लैंग्वेज के जो क्वेश्चंस हैं, हिंदी के जो क्वेश्चंस हैं, उनको भी आपको बना लेना था। इस प्रकार अपने आप को सबसे पहले तो सेफ जोन में ले आइए। तीस से चालीस मिनटों में क्या करिए, सेफ जोन में ले आइए। तो वो स्ट्रेटेजी, वो अप्रोच क्या होना चाहिए था आपका एग्जाम को लेकर के, उसके बारे में भी हम लोग एक एनालिसिस लेकर के आएंगे। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thank you.